सवाल में आपका स्वागत है। आखिरकार हरियाणा सरकार ने स्कूलों को खोलने का फैसला कर लिया है। एक फरवरी से दस फरवरी से आपको बता दें कि बारह बारहवीं तक के स्कूल जो है वो खुल जाएँगे। शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने कहा है कि प्रदेश में 15 से 18 साल के 75 फीसदी बच्चों को कोरोना की वैक्सीन लग चुकी है। ऐसे में हमने एक फरवरी से इन स्कूलों को खोलने का फैसला किया है। इस दौरान स्कूलों को पहले की तरह कोरोना नियमों का पालन करना होगा और साथ ही साथ तमाम जो नियम कानून हैं उनको यहाँ पर लेकर चलना होगा, जिसके लिए आज सरकार की ओर से गाइडलाइंस भी जारी कर दी जाएगी। आपको बता दें कि निजी स्कूल संचालक भी पिछले काफी समय से स्कूलों को खोलने की मांग कर रहे थे। आज भी स्कूल खोलने की मांग को लेकर स्कूल संचालकों ने प्रदेश भर में नब्बे विधायकों और सभी सांसदों को ज्ञापन सौंपा। ऐसे में सरकार पर लगातार स्कूल खोलने को लेकर दबाव भी बनाया जा रहा था। अब छोटे बच्चों के स्कूलों को कब खोला जाएगा, इसको लेकर भी संशय की स्थिति बनी हुई है। इसी को लेकर आज हम आप, आपकी राय जानना चाहते हैं। क्या सरकार का स्कूल खोलने का फैसला ठीक है? आप भी अपनी राय दें और बताएँ कि आप इस पर क्या सोचते हैं। लेकिन उससे पहले एक नजर डालते हैं शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने क्या कुछ कहा।
हमने निर्णय लिया है कि दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं तीन क्लासों के को हम शुरू कर रहे हैं और जिस प्रकार से पहले नियम निश्चित थे उसी प्रकार से सारे नियमों का पालन किया जाएगा और जो भी बच्चे वो उनको छूट होगी, जो बच्चे आना चाहें वो स्कूल में आ सकते हैं। जिस प्रकार से पहले हमने किया था उसी प्रकार से नियम रहेंगे, क्योंकि पंद्रह साल से अठारह साल के बीच में पचहत्तर प्रतिशत बच्चे ऐसे हैं जिनको जिन्होंने वैक्सीन ले ली है और ऐसे में मुझे लगता है कि काफी सुरक्षित है अभी। और वैसे भी कोरोना जो है वो पूरी तरीके से कंट्रोल में है, तो इस सारी उसको देखते हमने निर्णय लिया कि दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं की क्लासें हम शुरू कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल, कोविड की जो गाइडलाइन है उसका जिस प्रकार पहले पालन किया उसी प्रकार से अब भी उसी प्रकार पालन करेंगे।
तो सर जो बच्चे स्कूल में पहले पेरेंट्स की कंसेंट से आ रहे थे, पेरेंट्स का जो कंसेंट होना जरूरी था, या जो नहीं आना चाहते वो ऑनलाइन जो क्लासें चल रही है वो चलती रहेंगी सर?
हाँ बिल्कुल, वो क्लासें चलती रहेंगी, ऑनलाइन क्लासें चलती रहेंगी, लेकिन जो बच्चे आना चाहते हैं वो क्लास में आ सकते हैं। नहीं नहीं देखिए, सरकार के पास कोई प्रेशर नहीं था और अभी तक हमें प्राइवेट स्कूल की तरफ से ऐसा कोई मेमोरेंडम या कोई भी इस प्रकार का कोई उनका संगठन हमें मिला भी नहीं है अभी तक, अभी नहीं मिला भी नहीं था हमें।
वो कह रहे थे अगर सरकार आदेश नहीं भी देगी तो भी हम खोलें।
लेकिन इस प्रकार का कोई नहीं, देखिए सब चीजें जो हैं बच्चों के स्वास्थ्य को ध्यान में रख के ही हम खोल सकते हैं। तो अभी हमें लगा कि सुरक्षित है क्योंकि पचहत्तर परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनको वैक्सीन लग चुकी है, तो ऐसे में ये हमें लगा कि ये सुरक्षित है अभी, और इसीलिए हमने जो निर्णय लिया वो दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं।
तो आपने प्रदेश के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर को सुना। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि बच्चों की सेहत को ध्यान में रखते हुए ही फैसला लिया जाएगा और आगे कदम उठाए जाएंगे। आपको बता दें कि प्रदेश सरकार ने फैसला लिया है कि 10वीं से 12वीं तक के स्कूल जो हैं वो खोले जाएंगे। और साथ ही साथ यहां पर शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने यह भी कहा है कि 15 से 18 साल के 75% बच्चों को क्योंकि कोरोना की वैक्सीन लग चुकी है, ऐसे में हमने 1 फरवरी से इन स्कूलों को खोलने का फैसला किया है। इस दौरान स्कूलों को पहले की तरह कोरोना नियमों का पालन करना होगा। आपकी इस पर क्या राय है? आप अपनी राय हमें दें और बताएं कि आप इस पर क्या सोचते हैं। छोटे बच्चों के स्कूल कब खुलेंगे और सरकार के फैसले पर क्या है आपकी राय? क्या सरकार का फैसला ठीक है और क्या और भी कक्षा के छात्रों के लिए स्कूल खोलने चाहिए? आप अपनी इस पर राय दें। और जीरो यहाँ पर हमारा नंबर भी लगातार फ्लैश किया जा रहा है, शून्य एक दो शून्य चार शून्य तीन नौ नौ तीन एक छह एक आठ तीन। इस नंबर पर आप कॉल करें और अपनी राय हम तक पहुंचाएं कि आप इससे क्या समझते हैं। प्रदेश सरकार की तरफ से ये फैसला लिया गया है कि प्रदेश में 10वीं से 12वीं तक के बच्चों के लिए स्कूल खोले जाएंगे। कोरोना को देखते हुए अभी छोटी कक्षा के स्कूल, जो कक्षा के जो बच्चे हैं उनके लिए स्कूल नहीं खोला गया है। ऐसे में छोटे बच्चों के लिए स्कूल कब खोला जाएगा, इस पर भी संशय बना हुआ है। तो वहीं शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने कहा कि यहां पर प्रदेश में बच्चों की सेहत को देखकर ही आगे कदम उठाए जाएंगे। प्रदेश में 15 से 18 साल के 75% बच्चों को कोरोना की वैक्सीन लग चुकी है, इसीलिए ऐसे में हमने 1 फरवरी से इन स्कूलों को खोलने का फैसला किया है। तो आपकी इस पर क्या राय है? प्रदेश सरकार का ये जो फैसला है स्कूल खोलने का, 10वीं से 12वीं तक के जो कक्षा के छात्र हैं उनके लिए स्कूल खोलने का ये जो फैसला लिया गया है, इससे आप क्या समझते हैं? अभिभावक के तौर पर आपकी क्या राय है? आप क्या समझते हैं कि क्या ये फैसला सरकार का ठीक है और छोटे बच्चों के लिए स्कूल भी क्या खोले जाने चाहिए? क्योंकि कोरोना को देखते हुए यहाँ पर सरकार ने सिर्फ और सिर्फ 10वीं से 12वीं तक के छात्रों के लिए स्कूल खोलने का फैसला किया है। आपकी क्या है राय? आप अपनी राय इस पर हमें दे सकते हैं। हमारा आ, नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किया जा रहा है। हमारा नंबर है शून्य एक दो शून्य चार शून्य तीन नौ नौ तीन एक छह एक आठ तीन। इस नंबर पर आप कॉल करें और अपनी राय हमें जरूर दें। अभिभावक के तौर पर आप क्या समझते हैं, आप अपने बच्चों को क्या स्कूल भेजेंगे? और प्रदेश सरकार की तरफ से, शिक्षा विभाग की तरफ से ये जो फैसला लिया गया है स्कूल खोलने का, इससे आप क्या समझते हैं? कितना आ, आप इसको सही मानते हैं? क्योंकि 10वीं से 12वीं तक के जो छात्र छात्राएं हैं उनके लिए स्कूल खोलने का फैसला प्रदेश सरकार ने किया है। के के चड्ढा दिल्ली से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। क्या राय है आपकी के के?
देखिए मैडम, सरकार ने ये अच्छा कदम उठाया है, स्कूल खोल दिए हैं। देखिए यूपी की अगर हम बात करें, देखना यूपी में मैम इलेक्शन है और दवा के रैलियां चल रही है मैम, अगर जब वहाँ कोरोना नहीं है तो बच्चों के लिए फिर क्या कोरोना है? तो मैम सरकार ना एहतियात के साथ बच्चों को मतलब स्कूल में भेजे, सैनिटाइजेशन कराए स्कूल में।
हम्म।
मैम जो भी सरकार ने, हरियाणा सरकार ने जो कदम उठाया बहुत ही अच्छा है मैम। और मैम मैं सरकार से ये गुजारिश करूंगा कि मैम ये जो रैलियां चल रही है ना सरकार में यूपी में, तो मैम कहीं ना कहीं इसमें सरकार की गलती है क्या मैम वहाँ कोरोना नहीं है जो ये बच्चों स्कूल के लिए कोरोना है।
हम्म। हम्म।
आप सब, आप शराब के ठेकों पे जाएंगे मैम, शाम को देखेंगे वहाँ कितनी भीड़ रहती है, तो मैम वहाँ भी ओमिक्रॉन कोरोना है, तो मैम सरकार को इस पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए।
जी। हम्म। जी, शुक्रिया आपका के के अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए। तो आप भी अपनी राय दें, अभिभावक के तौर पर आपको सरकार का ये फैसला कितना सही लगता है और क्या आप मानते हैं कि छोटे कक्षा के जो बच्चे हैं उनके लिए भी स्कूलों को खोलना चाहिए, क्योंकि सरकार की तरफ से यह हवाला दिया गया कि क्योंकि अभी छोटे बच्चों को वैक्सीन पूर्णतः नहीं लगी है इसीलिए उनके लिए स्कूल नहीं खोले जा सकते हैं, इसीलिए 10वीं से 12वीं तक के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए स्कूल खोले जाएं, क्योंकि लगातार निजी स्कूलों के जो संचालक हैं उनकी तरफ से भी रोष व्यक्त किया जा रहा था और उनकी तरफ से भी लगातार विरोध किया जा रहा था सरकार का कि क्यों नहीं स्कूल खोले जा रहे हैं, जब रैलियां की जा रही हैं और जब शराब की दुकानें खोली हैं तो ऐसे में स्कूल खोलने से क्या समस्या है। तमाम नियमों का पालन करते हुए हम स्कूल खोलेंगे और किसी तरह की कोई समस्या नहीं होने देंगे। इस पर प्रदेश सरकार की तरफ से यहाँ पर फैसला लिया गया है और कहा गया कि 10वीं से 12वीं तक के जो स्टूडेंट्स है उनके लिए स्कूल खोले जाएंगे। तो इस पर आपकी क्या राय है? अभिभावक के तौर पर आप क्या समझते हैं? क्या आप अपने बच्चों को ऐसी स्थिति में स्कूल भेजेंगे या फिर नहीं? आपको प्रदेश सरकार का यह फैसला कैसा लगता है? सरकार के फैसले पर आपकी क्या राय है? क्या सरकार का फैसला ठीक है? छोटे बच्चों के लिए स्कूल खोले जाने चाहिए या नहीं? इन तमाम सवालों के जवाब आपको लगता है कि आप अपनी राय में दे सकते हैं तो आप अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं। ये शो माध्यम है आपकी राय, आपकी आवाज शासन प्रशासन के कानों तक पहुंचाने का। तो आप हमारे नंबर जो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किया जा रहा है, इस पर आप कॉल करें शून्य एक दो शून्य चार शून्य तीन नौ नौ तीन एक छह एक आठ तीन। फरीदाबाद से हमारे हमारे साथ हमारे दर्शक स्वर्ण सिंह जुड़ चुके हैं। स्वर्ण सिंह, क्या आपकी राय है? स्वर्ण सिंह, क्या आप तक आवाज पहुंच रही है?
चलिए, हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है। फिलहाल आपको ये महत्वपूर्ण जानकारी भी हम दे रहे हैं और आपसे राय भी ले रहे हैं कि आपकी राय क्या है। प्रदेश सरकार की तरफ से जो फैसला लिया गया है स्कूल खोलने का, 10वीं से 12वीं तक के छात्रों के लिए स्कूल खोलने का, इस पर आपकी क्या राय है? क्या सरकार का ये फैसला ठीक है? सरकार के इस फैसले पर आपकी क्या राय है? आप अपनी राय हम तक पहुंचाएं। हमारा नंबर लगातार फ्लैश किया जा रहा है शून्य एक दो शून्य चार शून्य तीन नौ नौ तीन एक छह एक आठ तीन। तो आप अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं। हरियाणा सरकार ने स्कूलों को खोलने का फैसला किया है। फतेहाबाद से स्वर्ण सिंह हमारे साथ जुड़ चुके हैं। दर्शक, अ, क्या कुछ कहना है आपका स्वर्ण सिंह, और क्या है आपकी राय?
नमस्कार मैम जी।
जी नमस्कार।
हाँ जी मैम, जो अभी शिक्षा मंत्री जी का बयान आया है, ये बहुत अच्छी बात है कि जो बच्चे घर में रहकर ऑनलाइन शिक्षा ले रहे हैं वो अच्छी नहीं है।
हम्म।
तो इनको अच्छे से बढ़िया से जैसे वैक्सीनेशन भी हो गया है तो इनको स्कूल खोल देने चाहिए कि हम भी शिक्षा मंत्री जी का स्वागत करते हैं कि बच्चे घर रहकर मेंटली अपसेट हो रहे हैं।
हम्म। हम्म।
वैक्सीनेशन भी हो चुकी है तो इसलिए स्कूल खोल देने चाहिए इनको।
जी।
छोटे बच्चों के लिए भी इनको थोड़ा सा विचार करना चाहिए।
जी।
धन्यवाद मैम।
जी शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए। तो आप भी अपनी राय हम तक पहुंचाएं। अभिभावक के तौर पर आपको सरकार का ये फैसला कैसा लगता है? अक्षय हमारे साथ जुड़ चुके हैं पानीपत से। अक्षय, क्या आप कहना चाहते हैं, क्या है आपकी राय?
जी नमस्ते
जी नमस्ते
मैडम। हम ये कहना चाहते हैं, जो सरकार को तो एक बात तो समझ में आ गई है कि जब तक इसके खिलाफ धरना प्रदर्शन ना करो तब तक कुछ होने का ना है।
जी।
मैडम जी, कल जब से जो है ये स्कूल संचालक जो है एक तरफ से इकट्ठा होकर के ज्ञापन सौंप रहे, जब प्रदर्शन करने की बात कर रहे हैं और साफ साफ कह दिया हम तो स्कूल खोलेंगे जी, आपको जो है आ, चलवाने देना है चलवाओ, नहीं चलवाने देना मत चलवाओ, लेकिन हम तो स्कूल खोलेंगे। और दूसरी बात मैडम जी ये भी है कि आ, जैसे बच्चे घर पे रह रह करके रह रह करके ये ऑनलाइन क्लासेस के चक्कर में बच्चे और जो है बेकार होते जा रहे हैं।
हम्म।
ना तो कोई फिजिकली एक्टिविटी हो रही है मैडम जी उनकी, ना तो बच्चे कोई खेल कूद रहे ना कुछ वैसे।
जी। हम्म।
और सबसे बड़ी बात तो ये बच्चों ने तो अब पेन पकड़ना बंद कर दिया, सब कुछ जो ऑनलाइन ही पढ़ लेते हैं।
हम्म।
बच्चों से पूछो क्या कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे जी, क्या कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे जी।
जी।
बाद में क्या होता है, बच्चे एकदम कुछ पूछो तो उन्हें पता ही नहीं चलता क्या पढ़ रहे हैं वो।
हम्म।
तो ये समस्या है, स्कूल चलने चाहिए, स्कूल रेगुलर चलने चाहिए। और रही दूसरी बात मैडम जी, तो सरकार जो है लगातार सरकार के लोग घूम रहे, रैली कर रहे, जगह जगह लोग इकट्ठा कर ले रहे, अपने हिसाब से तो जहाँ समझ में आ रही उनको बात, तो लोग इकट्ठा हो जाए और बच्चे इकट्ठा हो रहे हैं तो उनको कोरोना का डर लग रहा है।
हम्म।
अगर कोरोना बच्चों को होना है तो फिर बड़े क्या कर रहे हैं, बड़े भी तो घर ले जाके बच्चों को कोरोना ही देंगे।
जी।
मैडम जी यही कहना चाह रहे थे हम बस।
शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, अक्षय अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए। तो आप भी अपनी राय हम तक पहुंचाएं। अभिभावक के तौर पर आप क्या सोचते हैं, सरकार द्वारा ये जो फैसला लिया गया है 10वीं से 12वीं तक के छात्रों के लिए स्कूल खोलने का, इस पर आप क्या समझते हैं? करेंगे हमारे हमारे खास कार्यक्रम आज का सवाल में। आपको बता दें कि आज सवाल है कि प्रदेश सरकार की तरफ से जो फैसला लिया गया है स्कूलों के खोलने का, क्या वो सही है? 10वीं से 12वीं तक के छात्रों के लिए स्कूल खोलने का फैसला प्रदेश सरकार की तरफ से किया गया है। वहीं शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने कहा है कि क्योंकि 15 से 18 साल के 75% बच्चों को कोरोना की वैक्सीन लग चुकी है, ऐसे में हमने 1 फरवरी से इन स्कूलों को खोलने का फैसला किया है। इस दौरान स्कूलों को पहले की तरह कोरोना नियमों का पालन करना होगा, जिसके लिए आज सरकार की ओर से गाइडलाइंस भी जारी कर दी जाएंगी। तो अभिभावक के तौर पर आपकी राय क्या है, आप अपनी राय हम तक पहुंचाएं। छोटे बच्चों के लिए क्या स्कूल आगे खोलने चाहिए, क्योंकि अब 10वीं से बारहवीं बारहवीं कक्षा के जो छात्र छात्राएं हैं उनके लिए स्कूल खोल दिए गए हैं। और सरकार के फैसले पर अब आपकी राय क्या है, क्या सरकार का फैसला ठीक है? अभिभावक के तौर पर आप क्या समझते हैं, अपनी राय आप हम तक जरूर पहुंचाएं। हमारा नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश किया जा रहा है, शून्य एक दो शून्य चार शून्य तीन नौ नौ तीन एक छह एक आठ तीन, यह हमारा नंबर, इस पर आप कॉल करें और अपनी राय हम तक जरूर पहुंचाएं। हिसार से हेमराज हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हेमराज, क्या है आपकी राय?
अरे मैडम जी, आपने तो दुखती रग पे हाथ रख दिया। कति दुखी हो रहा हूँ मैं बच्चों से। सवेरे क्लास लगाने साले कति आलसी हो गए हैं, रजाई में बैठ के ही वो फोन सा ऑन करके बैठ जाते हैं। जब भी देखो हाँ जी पढ़ रहा हूँ पढ़ रहा हूँ, अब पढ़ते पढ़ते नहीं है, वो पबजी पबजी कौन सी होती है गेम, वो साले गेम खेलते रहते हैं। हम तो दुखी हो लिए थे। अब भगवान का शुक्र है आपने बहुत बढ़िया कल भी कार्यक्रम देखा था मैंने आपका, स्कूल खुलवा दिए। अब ये स्कूल खुलेंगे तो बच्चे सवेरे टाइम से नहा लेंगे, जाएंगे, कम से कम ढंग का काम तो कर लेंगे। सारा दिन वो फोन सा लेकर झुंझुना बैठे रहते हैं जी, दुखी कर दिया था हमें तो इन्होंने।
जी शुक्रिया आपका अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए। तो आपकी क्या राय है, आप अपनी राय हम तक पहुंचाएं। लगातार हमारे साथ अभिभावक जुड़ रहे हैं, दर्शक हमारे जुड़ रहे हैं, अपनी राय हम तक पहुंचा रहे हैं। कुछ का ये कहना है कि स्कूल खोलने का जो फैसला है सरकार का वो एकदम सही है। कुछ का ये भी कहना है कि छोटे कक्षा के जो बच्चे हैं उनके लिए भी स्कूल खोलने चाहिए। तो कुछ का कहना है कि अभी स्कूल नहीं खोले जाने चाहिए। आपकी राय क्या है, अभिभावक के तौर पर आप क्या सोचते हैं, अपनी राय आप हम तक जरूर पहुंचाएं। हमारा नंबर लगातार फ्लैश किया जा रहा है एक दो शून्य चार शून्य तीन नौ नौ तीन एक छह एक आठ तीन।
आपको बता दें कि 10वीं से 12वीं के स्कूल जो हैं वो खोलने का फैसला लिया गया है एक फरवरी से। शिक्षा मंत्री ने इसकी जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि 15 से 18 साल के 75 फीसदी बच्चों को क्योंकि वैक्सीन लग चुकी है, इसीलिए स्कूल खोलने का फैसला लिया जा रहा है। और निजी स्कूल संचालक भी लगातार अपना रोष व्यक्त कर रहे थे और ये मांग कर रहे थे कि स्कूल खोले जाएं, तो कहीं ना कहीं प्रदेश सरकार की तरफ से दबाव प्रदेश सरकार पर बनाया जा रहा था स्कूल संचालकों की तरफ से, क्योंकि उनकी तरफ से ये भी कहा गया कि अगर एक फरवरी से स्कूल खोलने का फैसला नहीं लिया जाता है प्रदेश सरकार की तरफ से तो वो खुद ही स्कूल खोलेंगे। तो ऐसे में ये जो स्कूल खोले गए हैं 10वीं से 12वीं तक के कक्षा के छात्रों के लिए, इस पर आपकी क्या राय है? अभिभावक के तौर पर आप क्या समझते हैं, जो बच्चे छोटी कक्षा में हैं, छोटे हैं, क्या उनके लिए भी स्कूल खोले जाने चाहिए? हिसार से फूलमती हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। फूलमती, क्या कुछ कहना है आप, क्या आपका क्या है आपकी राय?
नमस्ते मैम, मैं तो कह रही हूँ सरकार ने बहुत अच्छा फैसला लिया है। सरदर्दी चली गई सर से, बच्चों ने परेशान करके रख दिया था घर में। बहुत बढ़िया फैसला है ये, खुल, स्कूल खोलने ही चाहिए थे।
जी शुक्रिया आपका फूलमती जी अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए। तो लगातार अभिभावक हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अपनी राय हम तक पहुंचा रहे हैं। कुछ का कहना है कि स्कूल खोलने का जो फैसला है प्रदेश सरकार का वो सराहनीय है और कुछ का कहना है कि अभी स्कूल नहीं खोले जाने चाहिए। तो आप क्या समझते हैं, अभिभावक के तौर पर आपकी क्या राय है? आप भी अपनी राय हम तक पहुंचाएं। हमारा नंबर लगातार फ्लैश किया जा रहा है, कॉल करें, अपनी राय दें। शून्य एक दो शून्य चार शून्य तीन नौ नौ तीन एक छह एक आठ तीन, ये हमारा नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किया जा रहा है। हरियाणा सरकार ने स्कूलों को खोलने का फैसला किया है। एक फरवरी से आपको बता दें कि 10वीं से 12वीं तक के स्कूल खोले जाएंगे। इसकी जानकारी खुद शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने दी और उनका साफ तौर पर कहना है कि क्योंकि 15 से 18 साल तक के जो 75 फीसदी बच्चे हैं उनको कोरोना की वैक्सीन लग चुकी है, ऐसे में हमने 1 फरवरी से स्कूलों के खोलने का फैसला किया है। तो वहीं आपकी इस पर क्या राय है, आप क्या समझते हैं कि प्रदेश सरकार का ये जो फैसला है ये कितना सही है और कितना गलत है? आपको क्या लगता है, क्या छोटे बच्चों के लिए भी स्कूल खोलने चाहिए? क्योंकि आ, सरकार ने यह हवाला दिया है कि क्योंकि बड़े बच्चों को वैक्सीन जो है वो लग चुकी है, इसीलिए उनके लिए स्कूल खोले जा रहे हैं। छोटे बच्चों को अभी वैक्सीन नहीं लगी है। सुरक्षा के लिए, सुरक्षा के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो अभी छोटे जो क्लास के बच्चे हैं उनके लिए स्कूल नहीं खोले जाएंगे। तो आपकी इस पर क्या राय है, आप अपनी राय हम तक जरूर पहुंचाएं। हिसार से राजवीर शुक्ला हमारे साथ जुड़ चुके हैं। राजवीर, क्या है आपकी राय?
बोल रहा है राय ये है जो छोटे बच्चों स्कूल खुलना चाहिए नहीं।
जी
हेलो।
हाँ जी राजवीर, आपकी आवाज आ रही है, अपनी टीवी का वॉल्यूम कम कीजिए, अपनी राय दीजिए।
राजवीर सरा, राज, राजवीर सराव जी बोल रहे जी हिसार से।
जी बोलिए।
तो स्कूल तो छोटे बच्चे भी खुलने चाहिए जी।
जी चलिए, शुक्रिया आपका अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए। तो कई अभिभावक हमारे साथ जुड़ रहे हैं जो कि बता रहे हैं कि स्कूल खोलने का जो फैसला है प्रदेश सरकार का वो अच्छा है और कुछ इसको सही नहीं मानते। गुरुग्राम से आरुषि हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। आरुषि, क्या है आपकी राय?
इवनिंग मैम, ये जो गवर्नमेंट ने ना स्कूल खोलने का फैसला लिया ये अच्छा नहीं है। हम लोगों को फिर से स्कूल जाना पड़ेगा, बाहर बहुत ठंड हो रही है।
जी शुक्रिया आपका आरुषि हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए। तो हमारे साथ नरेश जुड़ चुके हैं हरियाणा से। नरेश, क्या है आपकी राय?
हाँ जी।
जी, क्या आप समझते हैं स्कूल खोलने का जो फैसला किया गया है सरकार की तरफ से वो कितना सही है, क्या है आपकी इस पर राय?
ये तो जी वोटों की राजनीति चल रही है जी।
जी हाँ जी,
हेलो। वोटों की राजनीति चल रही है जी, ये तो वोटों की राजनीति।
ठीक है, शुक्रिया आपका अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए।
हाँ जी।
चलिए फिलहाल आज के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए Har Khabar. नमस्कार।